तो यहाँ पे मैंने एक कप में एक कप urad दाल और एक टेबलस्पून मेथी के दाने को सोक किया है और दूसरे बोल में फोर कप इडली राइस को। अब इसे ग्राइंड करने के लिए मैं यहाँ पे wet grinder का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हो। सबसे पहले हम वन फोर्थ कप पानी डाल देंगे और wet grinder को ऑन करेंगे और फिर urad दाल और मेथी के दाने इसमें सारे डाल देंगे। और ग्राइंड करते समय जब इसमें ज़रूरत लगे तब थोड़ा-थोड़ा सा पानी इसमें बीच-बीच में ऐड करते रहिए, जिससे इसका एक स्मूथ पेस्ट रेडी हो पाए। और इसे चेक करने के लिए देखिए, पानी में ऐसे थोड़ी सी दाल डाल के देखोगे ना तो ये फ्लोट हो रही है, that means ये रेडी है। तो यहाँ पे हम ग्राइंडर को बंद कर देंगे और इसे इंस्टेंट पॉट में निकाल लेंगे दाल को। फिर सेम ग्राइंडर में डालेंगे वन फोर्थ कप पानी, फिर से ऑन करेंगे और जो राइस सोक करके रखे थे वो इसमें डालते जाएंगे। और राइस में भी आपको सेम ही करना है, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते जाइए और इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाना है। जब इसे ग्राइंड होते हुए अराउंड दस मिनट हो जाए तब यहाँ पे मैंने पोहा सोक करके रखा था वन फोर्थ कप, तो वो इसमें मैं डाल दूंगी। तो इसमें थोड़ा सा पानी बचा है, पानी के साथ ही डाल देंगे क्योंकि हम बीच बीच में वैसे ही इसमें पानी डाल रहे हैं ना। और इसे अच्छे से स्मूथ होने तक ग्राइंड कर लेंगे। राइस भी अच्छे से ग्राइंड हो जाए तब इसे इंस्टेंट पॉट में निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि नीचे urad की दाल है फिर राइस है, तो दोनों को अच्छे से मिक्स करके इसे हम इंस्टेंट पॉट में रखेंगे और फिर इसे योगर्ट मोड पे एट एंड हाफ आवर के लिए ऑन कर देंगे। आप चाहे तो इसे इंस्टेंट पॉट की बजाय कोई गर्म जगह पे भी रख के फर्मेंट कर सकते हो। तो इसे रखे हुए एट एंड हाफ आवर हो गया है और ये देखिए कितना अच्छे से फर्मेंट हुआ है और इसमें बहुत ही अच्छे बबल्स आए जिससे बहुत अच्छी, अ, idli और dosa बनकर रेडी होंगे। एंड अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो please don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching.